हेलो बच्चों, welcome back to our channel. फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और आज हम देख रहे हैं class 6 का चैप्टर नंबर जो 9 है, the body and its movement के सभी क्वेश्चन आंसर। और ये क्वेश्चन आंसर आपको वर्क कंप्लीट करने में मदद करेंगे और आपको लर्न भी होंगे। सो, चलते हैं, हम स्टार्ट करते हैं इसके सभी क्वेश्चन आंसर को एक्सप्लेन करेंगे यहाँ पर। So let us start. Choose the correct answer का पहला क्वेश्चन है आपका, in which of these organ system do the males and female have different organs. तो इसका आंसर होगा आपका, अ, रिप्रोडक्टिव सिस्टम, बिकॉज दोनों में अलग अलग टाइप के ऑर्गन्स होते हैं रिप्रोडक्टिव। सेकंड क्वेश्चन आपका, which of these has the least number of the movable joints. इनमें से किसमें मतलब कम मूवेबल जॉइंट होते हैं? तो उसका आंसर है स्कूला। स्कूला में कोई भी मूवेबल जॉइंट नहीं होता है। स्कूला मतलब खोपड़ी, ठीक है, ब्रेन। थर्ड क्वेश्चन है, the hinge joint allows movement in, हाँ हिंज जॉइंट जो होता है वो किस तरह का मूवमेंट अलाउ करता है? तो उसका आंसर होगा ओनली वन, प्लेन, ठीक है, एक ही प्लेन में ये मूवमेंट अलाउ करता है, ठीक है। अगला देखते हैं हम fourth question, the bones at the joint are held together by, तो इसका आंसर होगा लिगामेंट्स, यानी कि जो हमारे बोन्स के जॉइंट जो होते हैं ना वो लिगामेंट्स के द्वारा एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these act as a shock absorber at the joint, यानी कि जॉइंट पे जो शॉक एब्जॉर्बर होता है, शॉक का मतलब जो झटका लगता है उसको कौन एब्जॉर्ब करता है, उसका आंसर है कार्टिलेज, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6 है, a group of cells specialized to perform the specific task is known as a group of cell called tissues. इसका आंसर है ए, टिश्यूज, ठीक है। Group of cells and cell से मिलकर टिश्यूज बनते हैं, टिश्यूज से बनता है organs. Next question, question number 7, muscles in animals contract and expand for, मतलब जो एनिमल्स के जो मसल्स होते हैं वो सिकुड़ते हैं और फैलते हैं, किस कारण फैलते हैं? तो देखो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ these, सभी कारण, ठीक है। एक तो digestion of food, movement of body parts and breathing. Next question, question number 8, which of these is not an organ system, इनमें से कौन सी ऑर्गन सिस्टम नहीं है? तो उसका आंसर है heart, heart is not a organ, ठीक है, heart is only tissues. Next question number 9, joint are replace, joint are palace where, हाँ जॉइंट एक पैलेस है जहाँ पर दो बोन्स मीट, यानी कि दो बोन्स मीट होती है यानी मिलती है। Next question number 10, where is a hinge joint located in your body, body में जो हिंज जॉइंट होता है वो कहाँ पर लोकेटेड होता है? तो इसका आंसर है between upper and the lower arms. अब हम देखते हैं very short type question answer, यानी कि वन वर्ड क्वेश्चन आंसर। तो क्वेश्चन पहला है, all living organism are made of the number of cell, true और फॉल्स? तो बिल्कुल भी फॉल्स है।
ठीक है, क्योंकि लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं नंबर ऑफ सेल्स से मिलकर बनते हैं, बट नॉट ओनली सेल्स। ठीक है, आगे है question number two, the main function of the system is transport nutrition oxygen और पेस्ट। तो उसका नाम है सर्कुलेटरी सिस्टम। सर्कुलेटरी सिस्टम जो होता है वो ट्रांसफ़र का कार्यक्रम करता है, मतलब सर्कुलेट ही करता है। ठीक है, बाय द ब्लड के द्वारा वो न्यूट्रिशन को ट्रांसपोर्ट करता है, ऑक्सीजन को और बेस्ट प्रोडक्ट को भी ट्रांसपोर्ट करता है। Next question number three, the teeth are a part of the system. अच्छा, दांत, ठीक है, तो देखो टीथ किसके पार्ट हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम के पार्ट है। Okay, next question number fourth है, a child a child has more bones and than all adult. बिल्कुल सही बात है, चाइल्ड में ज़्यादा बोन्स होती हैं, बिल्कुल ठीक है। चाइल्ड में करीब 300 करीब बोन्स होती है, जबकि एडल्ट में 206 बोन्स होती है ओनली। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है, which part of the skeleton system is brain protected, यानी कि कौन सा पार्ट जो है स्केलेटन सिस्टम का ब्रेन जिसको प्रोटेक्ट करता है, तो वो है स्कुला। आगे इसका आंसर, हाँ, question number six, how many mobile bones does the scapula have. Scapula में कितनी मोबाइल बोन्स होती है, तो वो एक ही है, ठीक है, जो कि नेक में होती है, गर्दन में होती है। Next question number seven, name two organs protected by the rib cage. Okay, rib cage यानी कि जो हमारा चेस्ट होता है, इसके जो हड्डियाँ होती हैं इनको रिब केज बोलते हैं। इनके द्वारा कौन से दो ऑर्गन प्रोटेक्ट होते हैं, तो उसका आंसर है heart and lungs. Next question number eight है, name the longest bone in the human body, तो उसका नाम है फीमर, जो कि हमारे जांघों में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है, the joint between the ribs and the breast bone allows slight movement, true false. तो बिल्कुल ट्रू है, यानी कि जो हमारे रिब केज का और जो ब्रेस्ट बोन का जॉइंट होता है वो इसको ऊपर नीचे, जैसे हम सांस लेते हैं तो हमारे चेस्ट ऊपर होता है, फिर डाउन होता है, फिर अप होता है, फिर डाउन होता है, ऐसा होता है। तो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर टेन है, और name the group of muscle you use to lower your arm, तो इसका आंसर है ट्राइसेप। ठीक है, तो इस प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number eleven, move muscles move the bones by pulling and pushing them. बिल्कुल फॉल्स है ये, मसल बोन्स जो है पुलिंग और पुशिंग से बिल्कुल मूव नहीं करती। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, worms do not have bones. बिल्कुल सही बात है, बन वर्म्स होते हैं उनके पास बोन नहीं होती है, हड्डियाँ नहीं होती है। Next question number thirteen, what kind of the skeleton does a cockroach have. Cockroach में एक्सोस्केलेटन होता है और ठीक है, और हम में भी तो इंडो होता है। Question number fifty fourteen, which fin of the fish help to its move, तो इसका आंसर है टेल, टेल के द्वारा ये मूव करती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, what is the shape that fish, bird and aeroplane have shape have to be reduce air या वाटर, तो इसका नाम है स्ट्रीमलाइंड बॉडी, यानी कि फिश का और बर्ड्स का और एयरप्लेन का, इनका सबका जो शेप होता है उसको हम बोलते हैं स्ट्रीमलाइन बॉडी, यानी कि इनकी बॉडी जो होती है स्ट्रीमलाइन होती है, ताकि जिससे कि ये हवा को और पानी को आराम से काट सके, रिड्यूस कर सके। अगला और लास्ट क्वेश्चन आपका वेरी शॉर्ट का वो है, what is the name given to the animals with backbone. Okay, ऐसे एनिमल्स जिनके पास बैकबोन होती है उनको हम किस, तो इसका आंसर है वर्टेब्रेट। आगे हम देखते हैं शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन हमारा what is the tissues, give two examples. तो देखो what is the tissues, give two examples. तो टिश्यूज क्या होते हैं, अभी मैंने बताया था आपको, group of cells called tissues that is perform a special job together is known as tissues, है ना। काफ़ी सारे ग्रुप्स मिलकर टिश्यूज़ को बनाती है और ये एक ऑर्गन से छोटा पार्ट होता है जो कि हमारे बॉडी के लिए काफ़ी सारे वर्क परफॉर्म करता है। जैसे ब्लड, ब्लड एक टिश्यूज है और बोन, बोन भी एक टिश्यूज है। ओके, अब देखते हैं next question, name the main organ in the digestive system, what is the main function of this system. ठीक है, मेन ऑर्गन का नाम बताना है डाइजेस्टिव सिस्टम में। तो देखो डाइजेस्टिव सिस्टम में जो मेन ऑर्गन होता है वो होते हैं सबसे पहले देखो टीथ, फिर फूड पाइप, फिर स्टोमक, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन। ठीक है, सबसे पहले टीथ हैं, टीथ से जो हम खाना को क्रश करते हैं वो फूड पाइप में जाता है, फिर स्टोमक में जाता है, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में and then last large intestine में जाता है। The digestive system of the body help to the digest and absorb the nutrition, यानी कि फूड को डाइजेस्ट करती है और न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करके बॉडी को प्रोवाइड करवाती है। तो ये इसका मेन काम होता है। जो न्यूट्रिशन बॉडी को प्रोवाइड हो, होता है उससे हमारी ग्रोथ एंड हमारे बॉडी का मेंटेनेंस होता है। ठीक है, अब देखते हैं हम next question number third, what is bone marrow. Bone marrow क्या है and what is its functions. ठीक है, तो देखो बोन मैरो क्या है, the soft spongy material found within long bones, यानी कि लंबी जो बोन्स होती है उनमें जो सॉफ्ट और स्पंजी मटेरियल पाया जाता है जिसे हम <clears throat> बोन मैरो कहते हैं। ठीक है, जैसे फीमर में होता है। It is main function is to be produce new blood cells, and नई ब्लड सेल्स बनाना इसका जो होता है मेन फंक्शन होता है, और या फिर उनको रिप्लेस करना। ठीक है, डैमेज जो सेल्स होती है उनको बाहर निकाल के उनको रिप्लेस करना भी इनका काम होता है बोन मैरो का। ठीक है, फीमर में पाई जाती है। फीमर क्या होता है, फीमर हमारे जांघ में जो हड्डी पाई जाती है सबसे बड़ी हड्डी होती है, longest bone in human body. चलो अब देखते हैं next question. Question number fourth है, what are the functions of the spines. Spines का क्या फंक्शन है हमारे बॉडी में। तो देखो स्पाइंस और द बैकबोन, जिसको हम बैकबोन भी कह सकते हैं, it is the supporting structure. हमारी जो बैकबोन होती है एक तरह से क्या होती है, सपोर्टिंग स्ट्रक्चर होती है एंटायर स्केलेटन। एंटायर का मतलब पूरे स्केलेटन सिस्टम का, यानी कि हमारा ढांचा होता है ना, वो एक तरह से रीढ़ की हड्डी के द्वारा ही जुड़ा होता है, ठीक है, जिसे हम बैकबोन कहते हैं। बैकबोन क्या होती है, जो पीछे हमारे रीढ़ की हड्डी होती है इसे बैकबोन कहते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है, सपोर्टिंग स्ट्रक्चर होता है, और ये क्या करता है, it also protect the spinal cord, और स्पाइनल कॉर्ड को भी ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शन होते हैं स्पाइन के। चलो अगले आगे देखते हैं हम question number five, why are at least two muscle needed to move a bone at a joint in one direction. यानी कि दो मसल्स का मतलब दो मसल की ज़रूरत क्यों होती है किसी मूव, मूव, आ, किसी भी जॉइंट को मूव करने के लिए। तो इसका रीज़न है, देखो muscles can contract and pull on the bones. Muscle जो होती है वो सिकुड़ती है कहाँ से, बोन से, and but they can not push, ठीक है, वो अपने आप पुश नहीं होती है। Therefore at least two muscles are needed, यानी कि उनको पुल करने के लिए और उनको पुश करने के लिए एटलीस्ट टू, कम से कम टू मसल्स हमें ज़रूरत होती है। व्हेन वन कॉन्ट्रैक्ट, जब एक सिकुड़ती है देन अदर क्या होती है, एक्सटेंड होती है, यानी कि फैलती है, और जब एक फैलती है देन दूसरी क्या होती है, सिकुड़ती है, एंड वाइस वर्सा। वाइस वर्सा का मतलब इस प्रकार से ये वन बाय वन क्या करती है, मूवमेंट करती है, ठीक है, जॉइंट पर। तो इसलिए कम से कम दो मूवमेंट का, सॉरी दो बोन्स का होना बिल्कुल कंपलसरी है। आगे देखते हैं हम question number six, name the three types of the skeleton and that living organism have, यानी तीन प्रकार के स्केलेटन सिस्टम बताओ और give one example of each, यानी हर तरह के जो है एक एक एग्जाम्पल ही बताना है। तो हमने पढ़ा था स्केलेटन सिस्टम तीन टाइप से होते हैं। पहला है endo skeleton system. Endo example जैसे स्केलेटन ह्यूमन बीइंग, हमारा जो स्केलेटन होता है मैं वो एंडो होता है। एंडो का मतलब हमारे बॉडी के अंदर ही इसके सारे ऑर्गेनल पार्ट्स होते हैं, ठीक है। <clears throat> एक्सो है, एक्सो जैसे स्नेल में होता है, और एक होता है लिक्विड स्केलेटन सिस्टम जैसे अर्थवर्म में होता है। अर्थवर्म का जो स्केलेटन सिस्टम होता है वो हड्डियों का ना होके क्या होता है, लिक्विड पार्ट होता है, ठीक है। हमारा जो सिस्टम होता है उसमें बोन्स होती है यानी हड्डियाँ होती है, और हमारा जो सिस्टम होता है, ठीक है, वो <clears throat> एंडो स्केलेटन होता है, मतलब हमारे जितने भी ऑर्गन्स होते हैं या जितनी भी बोन्स होती है जो कि एक ढांचा बनाती है वो हमारे बॉडी के इंटरनल पार्ट में होते हैं, ठीक है। जबकि <clears throat> स्नेल वगैरह होते हैं इनमें एक्सो होता है, यानी कि इनके आउटर बॉडी पार्ट में होता है, ठीक है। तो ये तीन प्रकार के स्केलेटन सिस्टम होते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म में। ओके, अर्थवर्म में सिर्फ लिक्विड पाया जाता है, यानी अर्थवर्म में कोई भी हड्डी नहीं होती, फिर भी उसका स्केलेटन सिस्टम जो होता है वो लिक्विड टाइप का होता है, जो कि कॉन्ट्रैक्ट एंड एक्सपेंड होता है। अगला है seven question, list two adaptation in birds that help them to fly, यानी कि हमें पक्षियों में ऐसे दो एडेप्टेशन बताने हैं जिनसे हमें ये पता चलता है कि ये फ्लाई यानी कि उड़ सकते हैं, ठीक है। तो देखो सबसे पहला है कि बर्ड्स के पास क्या होती है, वेरी स्ट्रॉन्ग मसल्स होती है, ठीक है, और to help them to fly, जो कि उनको फ्लाई यानी उड़ने में मदद करती है। मसल्स दो होती हैं, ठीक है।
और वेरी स्ट्रॉन्ग होती हैं। Further they have hollow bones, और उनके पास होलोज बोन्स होती है। होलोज का मतलब है छिद्रित या फिर जिनमें छेद होते हैं, ऐसी उनके पास बोन होती है और जो कि लाइट होती है, ठीक है। वेट में क्या होती है, लाइट होती है, इसलिए वो ईजियर क्या कर सकते हैं, फ्लाइट कर सकते हैं, उड़ सकते हैं आसानी से, ठीक है। तो स्ट्रॉन्ग बोन्स और होलोज बोन्स, ठीक है, दो टाइप का, एक तो स्ट्रॉन्ग मसल्स होती है और एक होलोज बोन्स होती है। ये दो प्रॉपर्टी बर्ड्स में पाई जाती है ताकि वो क्या कर सके, आराम से अडेप्ट, वो मूव कर सके या फिर फ्लाई कर सके एयर में, ठीक है। आगे देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर वन, जो कि आपका हाँ लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन आंसर हैं, शॉर्ट टाइप के आपके फिनिश हो गए हैं। तो लॉन्ग टाइप का आपका पहला क्वेश्चन है, what is an organ system, organ system क्या होता है, and name three organ system in the human body and their main function, ठीक है। तो देखो ऑर्गन्स क्या होते हैं, अभी मैंने आपको इससे पहले बताया था कि number of cells are called, group of number of cells are called tissues, ठीक है, और टिश्यूज से बनता है ऑर्गन। तो देखो पढ़ लेते हैं इसको, a group of organs working together to carry out life function in an organ system, ठीक है, यानी ग्रुप ऑफ ऑर्गन्स यानी बहुत सारे ऑर्गन्स मिलके हमारे बॉडी के जो भी लाइफ फंक्शंस होते हैं उनको कैरी करते हैं या फिर उनको करते हैं। Following are the three organ system in the human body. तीन प्रकार के हमारे बॉडी में ऑर्गन सिस्टम होते हैं, तीन टाइप के होते हैं। ऑर्गन्स तो काफ़ी सारे होते हैं, बस टाइप इनका क्या होता है, तीन होता है। पहला है सर्कुलेटरी सिस्टम। देखो सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या होगा, सबसे जो इसका काम है मेन वो है ट्रांसपोर्ट का। जैसे क्या क्या ट्रांसपोर्ट करेगा, न्यूट्रिशन को ट्रांसपोर्ट करेगा पूरी बॉडी में, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करेगा, एंड जो वेस्ट प्रोडक्ट जो भी हमारी बॉडी के द्वारा रिलीज होते हैं उनको भी ट्रांसपोर्ट करने का काम होता है सर्कुलेटरी सिस्टम का। अब सर्कुलेटरी सिस्टम में कौन कौन आते हैं, ब्लड है, ठीक है। आगे है दूसरा सिस्टम हमारा नर्वस सिस्टम है। नर्वस का मतलब है जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं हमारी बॉडी में उन सबको को कंट्रोल करने का काम होता है नर्वस का। नर्वस का मतलब ब्रेन का। ब्रेन सिस्टम जो होता है हमारा नर्वस सिस्टम कहलाता है, जो कि हमारी जितनी भी एक्टिविटी होती है उन सब पे क्या होता है, कंट्रोल करता है। नेक्स्ट है हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो रेस्पिरेटरी से आप समझ सकते हो, its main function in the our take oxygen inside and the body, यानी कि हमारे रेस्पिरेटरी यानी कि जो ब्रीथिंग प्रोसेस होता है वो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम कहलाता है, जिससे कि हम किसी भी सॉरी जिससे कि हम ऑक्सीजन को इनसाइड यानी कि अंदर की तरफ ले सकते हैं और एक्सपेल कर सकते हैं, इसके बदले में सी ओ टू को बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यानी कि सांस लेना और छोड़ना, that is called respiratory system या फिर ब्रीथिंग। तो ये तीन टाइप के हमारे बॉडी में सिस्टम होते हैं। चलो अब देखते हैं हम question number two, how do following move, earthworm और स्नैक और फिश, यानी ये किस प्रकार मूव करते हैं तीनों ही। पहला अर्थवर्म, तो अर्थवर्म को देखते हैं। देखो to move the earthworm first extend and front part of the body, यानी कि सबसे पहले जब ये मूव करते हैं तो क्या करते हैं, अपनी बॉडी के आगे के पार्ट को क्या करते हैं, एक्सपेंड करते हैं, मतलब फैलाते हैं, and keep the rear part fixed, और पीछे के पार्ट को फिक्स रखते हैं। जब ये आगे के पार्ट को फैलाएँगे तो पीछे के पार्ट को फिक्स रखेंगे। एंड आगे देखो द ग्राउंड एंड शॉर्टन, आगे देखो पुल्स द रियर, रियर यानी पीछे के पार्ट को जब क्या करें, दोबारा पुल्स करेंगे यानी खींचेंगे, और जब पीछे के पार्ट को खींचेंगे ना देन आगे के पार्ट को क्या करेंगे, फिक्स कर देंगे, ठीक है। तो इट कैरीज आउट एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन। एक्सपेंशन का मतलब है फैलना और सिकुड़ना, फैलना और सिकुड़ना, इस टाइप से ये क्या कर अर्थवर्म जो है मूव करता है, ठीक है। यानी कि जब ये आगे की तरफ पहले फैलता है तो पीछे के पार्ट को फिक्स रखता है, फिर थोड़ा आगे बढ़ जाता है, उसके बाद में आगे के पार्ट को फिक्स रखता है तो फिर पीछे के पार्ट को फैलाता है। तो जब फैलाने का प्रोसेस होता है that is called expansion, and जब सिकुड़ने का प्रोसेस होता है दैट इज कॉल्ड कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। तो इस प्रकार से ये अर्थवर्म मूव करता है। आगे हम देखते हैं दूसरा स्नैक। तो देखो स्नैक कैसे मूव करता है। A snake has long and flexible backbone, जो कि हमने चैप्टर पढ़ा था तब देखा था। इसके पास भी बैकबोन होती है जो कि फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबल होती है। फ्लेक्सिबल का मतलब आराम से हाँ मुड़ सकती है, ठीक है, और काफ़ी लंबी होती है। Which help to snake to curve its body into the many loops, जो कि मदद करती है कि ये अपनी बॉडी को काफ़ी सारे लूप में क्या कर लेता है, कर्व टाइप के शेप को बना लेता है। Each loops pushed against the ground to propel the snake forward. तो जो इनके हर लूप होता है वो उसको आगे के लिए पुश, पुश करता है, ठीक है। एक लूप जब ये बनाता है तो वो उसको आगे के लिए पुश करता है कि आगे आराम से फॉरवर्ड डायरेक्शन में ये मूव कर सके, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट हम देखते हैं थर्ड है सी यानी कि फिश। तो देखो fish move with the help of the muscle that are found in the either side of the backbone, यानी कि इसके बैकबोन में जो मसल्स पाई जाती है इनके द्वारा वह मूवमेंट करती है। These muscles contract on one side, यानी कि एक साइड से ये मसल्स क्या होती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है, कॉन्ट्रैक्ट का मतलब सिकुड़ती है, and expand on the other side, और दूसरी साइड से एक्सपेंड होती है। तो this moves the body of a fish from side to side in a zigzag pattern. तो इसी प्रकार ये जिगजैग पैटर्न में साइड टू साइड मूव करती है, जिस प्रकार की एक <clears throat> अर्थवॉर्म करता है। तो ये तीनों कंप्लीट हो चुके हैं। इसके बाद में हम देखते हैं question number third, explain the structure of the ball and socket joint. यानी बॉल और सॉकेट जॉइंट होते हैं, इनके स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन करना है और दो दो एग्जांपल भी देने हैं इनके। What kind of the movement does such a joint allow, और ये जॉइंट किस प्रकार के मूवमेंट को अलाउ करते हैं इस बारे में भी हमें बताना है। तो देखो ए बॉल एंड सॉकेट जो जॉइंट होता है allows movement in it all direction, यानी सभी दिशाओं में ये मूवमेंट को अलाउ करते हैं। पहली बात तो बॉल और सॉकेट जॉइंट एक ही जॉइंट होता है, ठीक है, जो कि हमारे <clears throat> सोल्जर में होता है। तो देखो in such joint the end of the one of the bone is round like a ball, इसका जो एंड होता है वो एक बॉल के जैसा होता है। एक, ठीक है, दो पार्ट होते हैं, एक तो सॉकेट और एक बॉल। तो जो बॉल वाला पार्ट होता है वो सॉकेट के अंदर क्या कर सकता है, राउंड कर सकता है, और इसी प्रकार से हम सभी डायरेक्शंस में मूव कर सकते हैं। अब बॉल एंड सॉकेट जो जॉइंट होता है वो सोल्जर में होता है और हिप जॉइंट में भी होता है, ठीक है। चलो अब देखते हैं हम अपना अगला क्वेश्चन नंबर फोर्थ, वो है list the main function of the human skeleton. Human skeleton system के मेन फंक्शन क्या क्या हैं? तो देखो इसके बहुत ही फंक्शंस हैं। पहला हमने पढ़ा था स्केलेटन सिस्टम का सपोर्टिंग का, ठीक है, यानी कि सबसे पहले तो क्या करते हैं, हमारे पूरी बॉडी के जो ऑर्गन्स होते हैं उनको एक फ्रेमवर्क के रूप में सपोर्ट देते हैं, ठीक है, ढांचे के रूप में सपोर्ट देते हैं। दूसरा है प्रोटेक्शन। तो देखो प्रोटेक्शन में द बोन्स प्रोटेक्ट, हाँ ठीक है, जो हमारी हड्डियाँ होती है वो प्रोटेक्ट करती है सॉफ्ट ऑर्गन्स को, जैसे हार्ट वगैरह है, ठीक है, हार्ट है हमारा सॉफ्ट ऑर्गन्स है, लंग्स है ये भी सॉफ्ट ऑर्गन्स है, इनको एक रिब केज जो हमारे आगे होती है प्रोटेक्ट करती है। तो दूसरा काम होता है इसका प्रोटेक्शन का, यानी कि जो सॉफ्ट ऑर्गन्स होते हैं उनको प्रोटेक्ट करने का। थर्ड काम है इसका मूवमेंट। मूवमेंट मतलब they help in the movement of the body, यानी बॉडी के मूवमेंट में मदद करते हैं। चौथा इसका काम है मेकिंग ब्लड सेल्स, ठीक है, जैसे कि हमने बात की थी लिगामेंट्स की, सॉरी बोन मेरो की, bone marrow the inside of the bones contains a soft substance called bone marrow, और बोन मेरो क्या करता है, ब्लड सेल्स को बनाता है, ठीक है, बोन मेरो को हम अस्थि मज्जा भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव आपका, what is a joint and how can you classify joint on the basis of the movement they allowed. Joint क्या होता है जॉइंट, और जॉइंट को हम किस प्रकार से मूवमेंट के हिसाब से क्लासीफाई कर सकते हैं। तो इसका आंसर देखो, a joint in the body is a place where two bones are joint together, and joint वह पैलेस होता है जहाँ पर दो बोन्स आकर ज्वाइन होती है। A joint is a strong enough to withstand jerks, the bones are held together at the joint by strong elasticity bands called ligaments, यानी कि लिगामेंट्स के द्वारा ये मतलब लिगामेंट्स एक तरह से सब्सटेंस होता है जो कि बोन्स के ऊपर आ, फैला होता है, जो कि इसको आराम से इलास्टिक बैंड्स के रूप में बांधता है ताकि हम अपने बोन्स को मूवमेंट करा सकें। The joints can be classified into the following three types. हाँ, जॉइंट्स अपने मूवमेंट के आधार पर तीन टाइप के होते हैं। पहला है इमूवेबल, दूसरा है स्लाइटली मूवेबल, तीसरा है फ्रीली मूवेबल। इमूवेबल का मतलब है जो बिल्कुल मूवमेंट नहीं करता, दूसरा है स्लाइटली मूवमेंट का मतलब है जो कुछ मूवमेंट करता है, मतलब सभी डायरेक्शन में नहीं बट कुछ डायरेक्शन मूवमेंट करता है। सेकंड और थर्ड है फ्रीली मूवेबल, इसका मतलब है जो सभी डायरेक्शन में मूव कर सके। इस प्रकार से तीन टाइप के जो हमारे जॉइंट्स होते हैं। अगला क्वेश्चन है, what is the difference between the endoskeleton and the exoskeleton system. Endoskeleton system मैंने अभी बताया था आपको, जो हमारे बॉडी के अंदर होता है इसके, और एक्सो होता है जो बाहर होता है ना, और हमें इसके एग्जाम्पल भी बताने हैं, ठीक है। तो देखो the skeleton in present inside, यानी जो अंदर की तरफ प्रेजेंट होता है वो एंडोस्केलेटन सिस्टम होता है, और जो बाहर की तरफ प्रेजेंट होता है वो एक्सोस्केलेटन सिस्टम होता है। एंडो होता है ह्यूमन बींग्स में, एक्सो होता है जैसे कॉकरोच में होता है। आगे देखो एंडो, This skeleton is made up the bones. हाँ बिल्कुल, ये बोन्स का बना होता है और ये बोन्स का नहीं बना होता, ठीक है। सेकंड इनका जो डिफरेंस है वो ये है। और थर्ड डिफरेंस है, हाँ थर्ड डिफरेंस नहीं है, थर्ड में एग्जांपल्स है एंडो के। तो एंडो के मैंने अभी बताया था, ह्यूमन बींग्स तो होते ही हैं एंडो में, बर्ड्स भी होते हैं जिनका बॉडी का जो ऑर्गन्स होते हैं और या फिर जो स्केलेटन होता है वो इनसाइड द बॉडी होता है। और रेप्टाइल्स होते हैं, ठीक है। रेप्टाइल्स क्या होते हैं? ऐसे जीव जो कि ज़मीन पर सरक के चलते हैं, इट मीन्स स्नैक वगैरह होते हैं, दैट इज रेप्टाइल्स, ओके। आगे हैं एग्जांपल्स इसके एक्सो के, तो एक्सो में आएगा स्नेल, क्रैब्स और कॉकरोच, ये तीनों टाइप के एनिमल्स जो होते हैं तीन, ये एक्सो में आते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ये चैप्टर जो है कंप्लीट होता है और इसके क्वेश्चन आंसर आप यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। और अगर आपको ये चैप्टर पूरा समझना है, ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको इसका लिंक भी दे रखा है, इस चैप्टर से रिलेटेड जो एक्सप्लेनेशन किया है पूरे चैप्टर का, तो आप वहाँ से उनको देख सकते हो, ठीक है। और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।